Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Radiation Physics of DRT part first. जैसा कि आपको पता है रेडिएशन फिजिक्स में अपना टॉपिक चल रहा था electricity and magnetism. Electricity and magnetism के अंदर लास्ट लेक्चर में हमने कई टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया था। लास्ट लेक्चर का अपना जो मेन टॉपिक था वो था कैपेसिटेंस एंड कैपेसिटर। ठीक है, कैपेसिटेंस के बारे में अपन ने डिस्कस किया था, कैपेसिटर के बारे में डिस्कस किया था। तो एक बार उसका शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं, देन अपन आगे के टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले अपन बात करते हैं कि कैपेसिटेंस होता क्या है। किसी भी कंडक्टर की ऐसी प्रॉपर्टी या फिर कंडक्टर की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण वो चार्ज को स्टोर करे। ठीक है, अगर दूसरे वर्ड्स में अपन बात करें तो स्टोर को चार्ज करने की जो प्रॉपर्टी है कंडक्टर की, वही क्या कहलाती है, कैपेसिटेंस कहलाती है। ठीक है, कैपेसिटेंस का अपन ने एक फॉर्मूला पढ़ा था, C is equal to Q by V। ठीक है, इसकी यूनिट अपन ने फराडे पढ़ी थी, वन फराडे के बारे में अपन ने डिस्कस किया था। देन अपन ने बात की थी कैपेसिटर की। ठीक है, कैपेसिटर क्या होता है, वो डिवाइस जो चार्ज को स्टोर करे। ठीक है, और या फिर किसी कंडक्टर के कैपेसिटेंस को इंक्रीज करे, वो डिवाइस क्या कहलाती है, कैपेसिटर कहलाती है। कैपेसिटर का अपन ने कंस्ट्रक्शन पढ़ा था, वर्किंग प्रिंसिपल पढ़ा था। कंस्ट्रक्शन के अंदर देखा था अपन ने कि दो प्लेट्स हैं। ठीक है, एक प्लेट ए थी, एक बी थी, एक चार्ज्ड है, एक अर्थड है। ठीक है, डायग्राम के अंदर अपन ने अच्छे से इस चीज़ को डिस्कस किया था। वर्किंग प्रिंसिपल इसका मेन जो था वो था आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन क्या होता है, ये जस्ट अपन ने कैपेसिटेंस के पहले डिस्कस किया था। ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन में क्या होता है, अपन एक बॉडी से दूसरी बॉडी को चार्ज्ड करते हैं। ठीक है, आपके पास एक बॉडी तो चार्ज्ड होती है और एक अनचार्ज होती है। आप चार्ज्ड बॉडी की सहायता से अनचार्ज्ड बॉडी को चार्ज करते हो। ठीक है, ये जो घटनाक्रम है, ये जो फिनोमिना है, यही क्या कहलाता है, आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन कहलाता है। और इसी फिनोमिना और इसी घटनाक्रम के बेस पे आपका कैपेसिटर वर्क करता है। ठीक है, जिसके अंदर आपकी दो प्लेट्स थी, एक जिसका चार्ज अपन ने नेगेटिव लिया था, बी थी जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस होता है, प्रोड्यूस होता है, किसके कारण, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन के कारण। इन दोनों प्लेट्स के बीच में एक इंसुलेटिंग मटेरियल फिलअप होता है जिसको अपन डाई इलेक्ट्रिक मीडियम बोलते हैं। बी प्लेट जो होती है वो आपकी अर्थड होती है। ठीक है, अब क्या करती है कि बी प्लेट ए के नेगेटिव पोटेंशियल को कभी कम करती है, कभी इंक्रीज करती है। जो भी प्रोसेस थी अपन ने कैपेसिटेंस के अंदर डिस्कस कर ली थी। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि ये जो कैपेसिटर्स है, जैसा कि अपन ने Electricity के अंदर आप रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ते हो, रेजिस्टर के बारे में पढ़ते हो, प्रतिरोध के बारे में पढ़ते हो, सेम यहाँ पे आप कैपेसिटर्स को जब किसी भी सर्किट में कनेक्टेड करते हो या फिर कनेक्ट करते हो तो आपके पास दो कॉम्बिनेशन आते हैं यहाँ पे, ठीक है। उन कॉम्बिनेशंस के बारे में आज अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है, कि कौन-कौन से कॉम्बिनेशन होते हैं और उन कॉम्बिनेशन में इनका टोटल कैपेसिटेंस क्या होता है, इन सब के बारे में आज का जो अपना लेक्चर है, मेनली जो अपना आज का लेक्चर है उसकी हेडिंग है कॉम्बिनेशन ऑफ द कैपेसिटर, ठीक है। Now we will discuss about the combination of the capacitor. Combination of capacitor क्या होता है? मेनली आपके जो कैपेसिटर है, जो आपकी डिवाइस है जिसको आप कैपेसिटर बोल रहे हो, जब आप उसको किसी भी सर्किट में कनेक्ट करते हो तो किस कॉम्बिनेशन में आपने उसको कनेक्ट किया है। That means एक तो होता है कि आपके पास सिंगल कैपेसिटर, ठीक है, अगर आप सिंगल कैपेसिटर को कनेक्ट करते हो देन अपन बात करेंगे, या फिर दूसरा जब आपके पास एक से ज़्यादा हो, ठीक है, तो दोनों ही कंडीशन में अपन बात करते हैं कि उनको आपने कौन से कॉम्बिनेशन में कनेक्ट किया है, तो वो कॉम्बिनेशन है उसी के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। There are mainly two types of combination, mainly दो प्रकार के कॉम्बिनेशन ही पाए जाते हैं, आर फाउंड्स इन कैपेसिटर, ठीक है। फर्स्ट कॉम्बिनेशन है जिसका नाम है आपका सीरीज कॉम्बिनेशन, हिंदी में इसे बोलते हैं श्रेणी क्रम, ठीक है। दूसरा आता है आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन, इसे हिंदी में बोलते हैं समांतर क्रम। नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ के अंदर अच्छे से डिस्कस किए हैं आपने इनके बारे में। रेजिस्टेंस जिसको प्रतिरोध बोलते हो, उससे इसको कंपेयर करके चलोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, बट उसके लिए रेजिस्टेंस का पढ़ना हुआ होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो ही नहीं आता तो फिर नहीं आएगा, अदरवाइज़ अपन बात करेंगे ऐसे सिंगल भी तो भी आ जाएगा। दो प्रकार के कॉम्बिनेशन है अपने पास, एक है यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन और एक है पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। सबसे पहले अपन यहाँ पे बात करेंगे आज सीरीज कॉम्बिनेशन की, जिसको हिंदी में क्या बोल रहे हैं अपन, श्रेणी क्रम, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हो अपना टॉपिक स्टार्ट हो रहा है seven point one point series combination, ठीक है। अब श्रेणी क्रम में क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है कि एक या एक से ज़्यादा कैपेसिटर जब श्रेणी क्रम में जुड़े हों तो वो कॉम्बिनेशन कैसा कॉम्बिनेशन कहलाता है, सीरीज कॉम्बिनेशन कहलाता है।
जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, the combination of capacitors in which all the capacitors are connected in series. Capacitors का वह कॉम्बिनेशन जिसके अंदर सारे के सारे कैपेसिटर सीरीज में जुड़े हों, ठीक है, called series combination of the capacitor, उसे सीरीज कॉम्बिनेशन कहा जाता है, ठीक है। तो सिंपल सा है अपना series combination, the combination of capacitors in which all the capacitors are connected in series called series combination. मतलब कैपेसिटर्स का वह कॉम्बिनेशन जिसके अंदर सारे के सारे कैपेसिटर सीरीज में जुड़े हों उसे हम सीरीज कॉम्बिनेशन कहते हैं। जैसा कि आप डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हो कि कैसे अपन ने तीन capacitor C one, C two and C three, इनको अपन ने नेम दे दिया है। यहाँ पे फर्स्ट कैपेसिटर को सी वन बोला है, सेकंड कैपेसिटर को अपन ने सी टू बोला है और थर्ड कैपेसिटर को सी थ्री बोला है, ठीक है। तीनों कैपेसिटर्स को अपन ने किस तरीके से कनेक्ट किया है, एक सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर अपन ने इनको कनेक्ट किया है। टोटल पोटेंशियल जो इन पे अपन ने अप्लाई किया है उसकी वैल्यू आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है वी, ठीक है। जैसा कि आप जानते हो, जब आप कोई भी डिवाइस, इंस्ट्रूमेंट सीरीज कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करते हो तब जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस है वो डिवाइड होता है वहाँ पे, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे भी आपके तीनों कैपेसिटर सीरीज कॉम्बिनेशन में है तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड होगा, ठीक है। सी वन जो कैपेसिटर है वहाँ पे अपन ने सपोज किया है कि जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना है, वी वन है। सी टू पे we to है और जो आपका लास्ट एंड थर्ड कैपेसिटर है जिसका नाम आपने सी थ्री रखा है वहाँ पे आपका पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ रहा है, वी थ्री आ रहा है। तो ये तो बात हुई अपने एक नॉर्मल डायग्राम की जिसमें अपन ने कैपेसिटर के सीरीज कॉम्बिनेशन को दर्शाया है, ठीक है। अब इस डायग्राम को अपन एक बार डिस्कस कर लेते हैं। Let C one, C two and C three be three capacitors connected in the series. जैसा कि अपन सपोज करते हैं, यहाँ पे भी अपन ने सपोज किया है, कंसिडर किया है कि तीन कैपेसिटर्स हैं जिनके नाम आपने रखे हैं C one, C two and C three, जिनको आप सीरीज़ के अंदर कनेक्ट कर रहे हो। That means श्रेणी क्रम में आप उनको कनेक्ट कर रहे हो, जैसा कि आपने पीछे भी डायग्राम में देखा।
Let V1, V2 and V3 be the potential difference across the capacitor C1, C2 and C3 respectively. ये चीज़ अपन पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं, एक बार दोबारा से आपको बता देता हूँ कि टोटल जो पोटेंशियल डिफरेंस था वो आपका V था, और जब आप श्रेणी क्रम में कोई भी डिवाइस या फिर कोई भी इंस्ट्रूमेंट कनेक्ट करते हो तो वहाँ पे आपका पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड हो जाता है। तो that means यहाँ पे आपका पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड हुआ तो उसको अपन ने सपोज किया है कि द कैपेसिटर सी वन पे आपको पोटेंशियल डिफरेंस वी वन मिल रहा है, सी टू पे वी टू मिल रहा है और सी थ्री कैपेसिटर पे आपको वी थ्री पोटेंशियल डिफरेंस मिल रहा है। And V be the potential difference across the series combination. और वी यहाँ पे क्या है, टोटल पोटेंशियल डिफरेंस है पूरे कॉम्बिनेशन पे या फिर पूरे सर्किट पे। If each capacitor carries a charge Q, जैसा कि आपको पता है या फिर नहीं पता है तो बता देता हूँ कि सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर आपका चार्ज सेम रहता है और पोटेंशियल डिफरेंस चेंज होता है, बट जो अपना दूसरा कॉम्बिनेशन है पैरेलल कॉम्बिनेशन, उसमें आपका चार्ज डिवाइड होता है और पोटेंशियल डिफरेंस सेम रहता है। तो जैसा अभी अपन सीरीज कॉम्बिनेशन की बात कर रहे हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन में आपका पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड हो चुका है बट यहाँ पे चार्ज सेम रहेगा, ठीक है। तो अगर चार्ज सेम रहता है तो अपन कैसे इसके फॉर्मूले को डेराइव करते हैं इसके बारे में डिस्कस करते हैं। जैसा कि आपने कैपेसिटेंस के अंदर पढ़ा था, कैपेसिटेंस में आपका फॉर्मूला था C is equal to Q by V. यहाँ से अपन निकालते हैं वी का फॉर्मूला। यहाँ से जब आप वी का फॉर्मूला निकालते हो तो आपके पास आता है V is equal to Q by C. इसको आपने नेम दे दिया इक्वेशन फर्स्ट। अब अपन बात कर रहे हैं यहाँ पे जो आपका हर एक कैपेसिटर है जहाँ पे आपका अलग-अलग पोटेंशियल डिफरेंस आपको मिल रहा है, तो वो कितना मिल रहा है उसको निकालते हैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं सी वन कैपेसिटर की। सी वन कैपेसिटर पे आपको वी वन पोटेंशियल डिफरेंस मिल रहा है, तो according to formula V one is equal to Q upon C one. Same आपका जो सेकेंड कैपेसिटर है वहाँ पे आपको वी टू पोटेंशियल डिफरेंस मिल रहा है, तो यहाँ पे वी टू पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू होगी V two is equal to Q upon C two. Next V three is equal to Q upon C three. इस इक्वेशन को आप नाम देते हो इक्वेशन सेकंड। अब अपन बात करते हैं टोटल पोटेंशियल की, ठीक है। टोटल पोटेंशियल, एल लगा लेना यहाँ पे पोटेंशियल के अंदर। टोटल पोटेंशियल की अगर अपन बात करें तो V is equal to V one plus V two plus V three, ठीक है, इक्वेशन थर्ड। अब अपन इक्वेशन सेकंड और इक्वेशन थर्ड को जब समराइज करते हैं या फिर इनको सम करते हैं या फिर इनमें एक दूसरे की वैल्यू पुटअप करते हैं तो अपने पास नेक्स्ट इक्वेशन आती है V is equal to Q upon C one plus Q upon C two plus Q upon C three, ठीक है। मतलब आपने इक्वेशन थर्ड के अंदर V one plus V two plus V three की वैल्यू इक्वेशन सेकंड से पुटअप कर दी है। आया समझ में यहाँ तक आपको डेरिवेशन?
नेक्स्ट, अब अपन इसके अंदर जो आपका Q है इसको कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो Q को कॉमन लेने पे आपके पास आता है V is equal to Q one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. From equation first, आपकी इक्वेशन फर्स्ट में आपने V की वैल्यू निकाली थी Q by C, तो वहाँ से आप V की जगह पे Q by C put up करते हो तो आपके पास इक्वेशन आती है Q upon C is equal to Q bracket में one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. दोनों साइड Q को कैंसिल आउट करने के बाद आपके पास आपको लास्ट फॉर्मूला या फिर मेन जो रिजल्ट मिलता है वो आता है one upon C is equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three, ठीक है। तो ये आपको मिलता है यहाँ पे total capacitance of the circuit या फिर कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन में टोटल कितना कैपेसिटेंस आया, ठीक है। डेरिवेशन सिंपल है, सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर आपका पोटेंशियल डिफरेंस चेंज होता है, तो यहाँ पे अपन अलग-अलग पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू को निकाल के अगर सम करेंगे तो आपके पास जो आपका टोटल कैपेसिटेंस है उसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। Hence the reciprocal of the effective capacitance of the capacitor connected in series is the sum of reciprocal capacitance of the individual capacitor. यहाँ पे सबसे पहले अपन बात करते हैं इफेक्टिव कैपेसिटेंस किसको बोला गया है। इफेक्टिव कैपेसिटेंस यहाँ पे जो आपका रिजल्टेंट कैपेसिटेंस है, जो आपको रिजल्ट मिलता है कॉम्बिनेशन के अंदर कैपेसिटेंस का, जितने भी आप कैपेसिटर्स कनेक्ट करते हो उन सब का जो कैपेसिटेंस का जो सम होता है, ठीक है। या फिर अपन बात करें रिजल्टेंट कैपेसिटेंस की, तो उसी को अपन क्या बोलते हैं, इफेक्टिव कैपेसिटेंस बोलते हैं। तो अभी जो अपन ने लास्ट में जो फॉर्मूला डेराइव किया था उसको अपन थ्योरेटिकल लिख रहे हैं। Hence the reciprocal of effective capacitance, reciprocal का मतलब उल्टा, वन बाई, जैसा कि आप फॉर्मूले में देख रहे थे आपका जो सी था वो नीचे की तरफ आ रहा था, वन बाई सी था, ठीक है। तो that means उसको अपन क्या बोलेंगे, रेसिप्रोकल बोलेंगे यहाँ पे, ठीक है। The reciprocal of effective capacitance of a capacitor, किसी भी कैपेसिटर का जो सीरीज के अंदर कनेक्टेड है उनका जो इफेक्टिव कैपेसिटेंस है उसका रेसिप्रोकल is the sum of the reciprocal capacitance of the individual capacitor. That means कि टोटल जो आपका रिजल्टेंट कैपेसिटेंस है उसका रेसिप्रोकल किसके बराबर होता है? इंडिविजुअल कैपेसिटर के कैपेसिटेंस के रेसिप्रोकल के सम के बराबर होगा। ठीक है, एक बार दोबारा से सुनना कि आपका जो रिजल्टेंट कैपेसिटेंस है उसका रेसिप्रोकल किसके बराबर होगा? इंडिविजुअल कैपेसिटर के कैपेसिटेंस के रेसिप्रोकल के सम के बराबर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ख़त्म होता है series combination. Now we will discuss about the parallel combination. Parallel combination that means समांतर क्रम। यहाँ पे क्या होता है? The combination of the capacitor in which all the capacitor are connected in parallel called parallel combination of the capacitor. Capacitors का वह कॉम्बिनेशन जिसके अंदर सारे के सारे कैपेसिटर्स पैरेलल में कनेक्ट किए गए हों, मतलब समांतर के अंदर जोड़े हों। ठीक है, अगर आप किसी भी सर्किट के अंदर सारे के सारे कैपेसिटर्स को समांतर में जोड़ते हो तो वो जो आपका कॉम्बिनेशन है वो कौन सा कॉम्बिनेशन कहलाता है? Parallel combination of the capacitor, समांतर क्रम कहलाता है। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में भी देख सकते हो कि आपके पास तीन कैपेसिटर थे, C one, C two and C three, जिनको आपने पैरेलल कॉम्बिनेशन दैट मीन्स समांतर क्रम में यहाँ पे जोड़ा है। पूरे सर्किट पे आप टोटल जो पोटेंशियल डिफरेंस विभवांतर को अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है वी। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर आपका पोटेंशियल डिफरेंस चेंज होता है और पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर करंट दैट मीन्स चार्ज। ठीक है, यहाँ पे अपन बात करेंगे जो आपका चार्ज होता है, चार्ज में डिफरेंस आता है। ठीक है, दैट मीन्स चार्ज डिवाइड होता है यहाँ पे। अब अपन बात करेंगे यहाँ पे तीन आपके कैपेसिटर है, C one, C two and C three, तो तीनों कैपेसिटर पे आपका क्या-क्या चार्ज रहेगा। जैसा कि अपन ने यहाँ पे कंसिडर किया है, सपोज किया है, माना है कि सी वन कैपेसिटर पे आपका चार्ज मिलता है Q one, C two capacitor पे आपको चार्ज मिलता है क्यू टू और सी थ्री कैपेसिटर पे आपको चार्ज मिल रहा है क्यू थ्री। और पूरे सर्किट पे आपको जो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस मिल रहा है उसकी वैल्यू है वी। तो ये आप यहाँ पे डायग्राम के थ्रू समझ सकते हो कि किस तरीके से तीन कैपेसिटर्स को हमने पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर कंबाइन किया है या फिर कनेक्ट किया है। ठीक है, जैसा कि लास्ट अपन ने सीरीज कॉम्बिनेशन में पढ़ा था, अब हम इसके जो आपका डायग्राम है, जो अपन ने डायग्राम बनाया है, इसका थ्योरेटिकल डिस्क्रिप्शन कर लेते हैं थोड़ा सा। तो बात करते हैं अपन अभी इसकी थ्योरी की। Let C one, C two and C three be the capacitors connected in parallel. तीन कैपेसिटर लिए हैं अपन ने, जिनको अपन ने माना है C one, C two and C three, जिनको अपन पैरेलल में कनेक्ट कर रहे हैं, समांतर में जोड़ रहे हैं। Let V be the potential difference in each capacitor. जब अपन बात कर रहे हैं यहाँ पे कि आपका जो पूरा सर्किट है उस पर पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, वी होगा। और अपन ने यह भी बात की कि पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर पोटेंशियल डिफरेंस चेंज नहीं होता है, तो that means her capacitor को, चाहे वो सी वन हो, चाहे वो सी टू हो, चाहे वो सी थ्री हो, हर कैपेसिटर पे आपको पोटेंशियल डिफरेंस वी ही मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। The potential difference across each capacitor is same. Her capacitor पे पोटेंशियल डिफरेंस that means विभवांतर हमेशा इक्वल रहेगा, सेम रहेगा, समान रहेगा, ठीक है। Let Q one, Q two and Q three be the charges on three capacitors. Then अब अपन बात करते हैं कि यहाँ पे आपका क्या होता है, चार्ज डिवाइड होता है। जैसा कि आप देख सकते हो सी वन पे आपको चार्ज मिल रहा है यहाँ पे Q one, C two capacitor पे आपको चार्ज मिल रहा है क्यू टू, और सी थ्री कैपेसिटर पे आपको चार्ज मिल रहा है क्यू थ्री। अगर ये सब आपको चार्जेस अलग-अलग कैपेसिटर्स पे प्रोवाइड हो रहे हैं, तब अपन बात करेंगे कि आपका टोटल कैपेसिटेंस कितना आपको मिलेगा। That means जो आपका होल सर्किट है, जो कंप्लीट सर्किट है, उस पे आपको कितना कैपेसिटेंस प्रोवाइड होगा। इसका अब अपन जो आपका मैथमेटिकल डेरिवेशन डेराइव करते हैं वो डेराइव करेंगे, ठीक है। जैसा कि आप वही सेम जो आपने कैपेसिटेंस पढ़ा था, कैपेसिटेंस में अपन ने फॉर्मूला डिस्कस किया था C is equal to Q by V, वहाँ से अपन अब यहाँ पे Q की वैल्यू निकालेंगे। तो यहाँ पे आपका Q का फॉर्मूला आता है Q is equal to V into C, V C, जिसको आप इक्वेशन वन डिनोट कर रहे हो, ठीक है। नाउ जो आपका सीरीज कॉम्बिनेशन था वहाँ पे आपका पोटेंशियल डिफरेंस चेंज हुआ था, तो आपने पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू निकाली थी। पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर आपका चार्ज डिवाइड हो रहा है, चार्ज डिफ्रेंशिएट हो रहा है, तो यहाँ पे अपन चार्ज की वैल्यू निकालेंगे हर एक कैपेसिटर पे। सबसे पहले अपन बात करते हैं कि सी वन कैपेसिटर पे आपको कितना चार्ज मिल रहा है। तो सी वन कैपेसिटर पे आपको चार्ज क्यू वन मिल रहा है, Q one is equal to C one V.
सिमिलरली सी टू कैपेसिटर पे मिलेगा Q two is equal to C two V and C three capacitor पे मिलेगा आपको Q three is equal to C three V. इस पूरी इक्वेशन को अपन ने इक्वेशन टू से डिनोट किया है। अब अपन बात करते हैं कि पूरे सर्किट पे टोटल चार्ज कितना होगा। तो टोटल चार्ज आपका Q is equal to Q one plus Q two plus Q three मिलेगा आपको, ठीक है। इसको आप डिनोट कर रहे हो इक्वेशन थ्री से। From equation two and equation three, equation two और इक्वेशन थ्री से आपको क्या मिलता है कि जैसे आप इक्वेशन थर्ड के अंदर क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री की वैल्यू इक्वेशन टू से पुट करते हो तो आपके पास इक्वेशन आती है Q is equal to C one V plus C two V plus C three V. अब इस इक्वेशन में से V को कॉमन लेने पे आपके पास इक्वेशन आती है Q is equal to V C one plus C two plus C three, ठीक है। अब फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, जैसे ही आप इक्वेशन फर्स्ट से Q की वैल्यू रखते हो तो यहाँ पर आपके पास वैल्यू आती है V C is equal to V C one plus C two plus C three. V को कैंसिल आउट करने पे आपको जो आपका इफेक्टिव कैपेसिटेंस है या फिर टोटल कैपेसिटेंस है उसका डेरिवेशन, उसका फॉर्मूला आपके पास आपको डेराइव होकर आता है C is equal to C one plus C two plus C three, ठीक है। तो ये आपका डेरिवेशन था पैरेलल कॉम्बिनेशन का। सिंपल है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में चार्ज डिवाइड हो रहा है तो अलग-अलग चार्ज की वैल्यू निकाल के उनका सम कर दिया जाए तो आपके पास पैरेलल कॉम्बिनेशन का डेरिवेशन आ जाएगा। और सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर आपका पोटेंशियल डिफरेंस डिवाइड हो रहा है तो आप अलग-अलग कैपेसिटर के पोटेंशियल डिफरेंस को डेराइव करके और उनका आप टोटल करके सीरीज कॉम्बिनेशन के डेरिवेशन को डेराइव कर सकते हो या फिर फॉर्मूले को निकाल सकते हो, ठीक है। अब जैसा कि अपन ने सीरीज कॉम्बिनेशन के अंदर फॉर्मूले को थ्योरेटिकली डिस्कस किया था, वैसे ही यहाँ पे भी अपन इस फॉर्मूले को थ्योरेटिकल डिस्कस कर लेते हैं कि आपका जो टोटल कैपेसिटेंस है या फिर जिसको आप इफेक्टिव कैपेसिटेंस बोलते हो, अदरवाइज जिसको अपन रिजल्टेंट कैपेसिटेंस के नाम से भी जानते हैं, उसकी क्या वैल्यू आपको मिली है, C is equal to C one plus C two plus C three. Hence, the effective capacitance of capacitors connected in parallel is the sum of capacitance of the individual capacitor. जैसा कि आपने पैरेलल कॉम्बिनेशन में देखा था वहाँ पे रेसिप्रोकल था, ठीक है। जो आपका C था वो नीचे आ रहा था, वन बाई सी आ रहा था, वन बाई सी वन आ रहा था, वन बाई सी टू आ रहा था, ठीक है।
तो यहाँ पे आपका वैसा कुछ नहीं है, तो दैट मीन्स रेसिप्रोकल नहीं होगा, एक सीधा सा अल्जेब्रिक सम है, ठीक है। अगर अपन यहाँ पे सी वन, सी टू और सी थ्री का जो सम करते हैं वही आपका क्या कहलाता है, टोटल कैपेसिटेंस कहलाता है, ठीक है। Hence the effective capacitance of capacitors connected in parallel, parallel के अंदर दैट मीन्स समांतर क्रम के अंदर जितने भी कैपेसिटर्स जुड़े हुए हैं उन सब का रिजल्टेंट कैपेसिटेंस या फिर इफेक्टिव कैपेसिटेंस क्या होगा, is the sum of capacitance of the individual capacitor. जो इंडिविजुअल कैपेसिटर्स हैं उनके कैपेसिटेंस का सम, जोड़ ही क्या होगा, आपके पैरेलल कॉम्बिनेशन के रिजल्टेंट कैपेसिटेंस की वैल्यू होगी, ठीक है। तो यहाँ पे अपने दो कॉम्बिनेशन कंप्लीट होते हैं, एक आता है सीरीज कॉम्बिनेशन, एक आता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। वैसे देखा जाए तो ये दोनों कॉम्बिनेशन रेजिस्टेंस के जो कॉम्बिनेशन होता है उसके जस्ट विपरीत हैं, जस्ट उल्टे हैं। रेजिस्टेंस में जो आपकी वैल्यू आपको सीरीज में मिलती है वो यहाँ पे पैरेलल में मिल रही है, और जो सी-, वहाँ पे आपको पैरेलल में मिलती है वो यहाँ पे आपको सीरीज में मिल रही है। बट वो अभी अपन आगे टॉपिक डिस्कस करेंगे रेजिस्टेंस का भी, तब अपन अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। अभी अपन बात करें यहाँ पे सीरीज़ और पैरेलल की, तो सीरीज़ के अंदर सारे के सारे जो कैपेसिटेंस है वो सीरीज़ के अंदर जोड़े जाते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़े जाते हैं, और पैरेलल के अंदर सारे के सारे कैपेसिटेंस आप समांतर क्रम में जोड़ते हो, ठीक है। Thank you.